next question is boiling point of water at 750 mm of Hg is 99.63 degree Celsius ठीक है तो यहां पर T0 का value जो है that is 99.63 degree Celsius दिया उसे हमें Kelvin में convert कर लेते हैं तो 273 से प्लस कर देंगे 273.15 प्लस 99.63 ठीक है प्लस कर देंगे एंदन आफ्टर बॉइलिंग पॉइलिंग पॉइलिंग का प्रेशर दे दिया है प्योर का यहां पी नॉट एका वैली दे दिया है 750 mm of Hg मतलब यह weight of solvent पूछ रहा weight of solute पूछ रहा है is added to 500 grams of water तो weight of solvent दे दिया है that is 500 grams such that the water boils at 100 degree Celsius ठीक है तो यहां पर elevation in boiling point दिया है delta Tb equals to molality into Kb ठीक है अब delta Tb का value question में तो दिया हुआ नहीं है ठीक है अब यहां पर solution का जो boiling point दे दिया है 100 degree Celsius पे बॉइल होगा फानी that is Ts का value कितना दिया है 100 degree Celsius इसको हम Kelvin में convert करते तो 273.15 से plus करना है so this comes out to be 273 373.15 Kelvin ठीक है अब यहां पर आपको delta Tb का value कैसे मिल जाएगा because we know that delta Tb equals to Ts minus T not solution कितना दिया है 373 373.15 minus कितना है 372.78 अब सब्ट्राइक करोगे 0.37 जो है डेल्टा टीवी का value मिल जाएगा 0.37 अब लाइलिटी वापस से क्या होता है अब लाइलिटी इस नंबर ओफ मोल्ड ऑफ सल्यूट अपन वेट ऑफ स्वाल्मेंट इन केजी ठीक है वापस लिख लेते हैं तो नंबर ऑफ मोज्ट साल्यूट अपन वेट ऑफ स्वाल्वेंट इन केजी इंटी क्या है kg नंबर ओफ मोज्ट का फर्मिला क्या होता है घिवें मास अपन मॉल्यकिल आम हमें तो डव्यपी का वैल्यूट वैल्यू करना है इसका कि यहां पर सॉल्यूट क्या है सुक्रोज है सुक्रोज का फॉर्मिला क्या होता है सी ट्वेल एच ट्वेंटी टू ओ लेवन इसका आप मॉली किला मास निकाल तो कितना जाएगा 342 ठीक है यहां 0.37 दिया है कुश्चन में और वेट आफ सॉल्वेंट इन केजी यहां देखो को वेट आफ सॉल्वेंट ग्राम्स में दिया 500 kg में रखना डिवाड़ वाएगा अगर देंगे 1000 और के बी का वैले कितना 0.52 ठीक है तो वन यू सॉल्वेंट व्पी का जो वैल्यू आ जाएगा 121.67 ग्राम्स इस दो फाइनल आंसर